चीन की अकड़ निकालने के लिए America ने अब उसे समुद्र में घेरने के लिए नई रणनीति बनाई है। दक्षिण चीन सागर में चीन की दादागिरी को रोकने के लिए America इस क्षेत्र में अपनी नौसेना की ताकत को और भी बढ़ाने वाला है। हांगकांग और तिब्बत का साथ देकर चीन को परेशानी में डालने के बाद अब America उसे समुद्र में कड़ी चुनौती देने वाला है। America की इस नई रणनीति को जानने के लिए देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट। America और चीन के बीच Cold war चल रहा है। America अब चीन को चुनौती देने का कोई भी मौका नहीं छोड़ना चाहता है, चाहे LAC पर भारत के साथ चीन के विवाद हों या फिर Japan के खिलाफ चीन की चाल, हर मौके पर America ने चीन का विरोध करने वालों का साथ दिया है। LAC के ऊपर उसने भारत का भरपूर समर्थन किया है। अब दक्षिण चीन सागर में चीन को चुनौती देने के लिए America ने एक नई रणनीति बनाई है। इसके तहत America अगले एक दशक में इस क्षेत्र में अपनी समुद्री सेनाओं, नौसेना, मैरीन कोर और कोस्ट गार्ड को एकत्रित करेगा। हांगकांग से प्रकाशित होने वाले एक प्रमुख अखबार की पोस्ट ने ये जानकारी दी है। America अपनी समुद्री सेनाओं को इकट्ठा कर चीन की बढ़ती ताकत को रोकेगा। आपको बता दें कि चीन को America अपने लिए सबसे दीर्घकालिक खतरा मानता है। उसका मानना है कि दक्षिण चीन सागर में वह अपनी समुद्री सेनाओं को इकट्ठा कर चीन की बढ़ती ताकत को रोक सकता है। एडवांटेज एट सी शीर्षक से पिछले महीने प्रकाशित America की इस रणनीति में अमेरिकी नौसेना के उद्देश्यों को समुद्रों की स्वतंत्रता को संरक्षित करना, आक्रामकता को रोकना और युद्धों को जीतना के रूप में परिभाषित किया गया है। आपको बता दें कि दक्षिण चीन सागर में America अपनी नौसेना की रणनीति में बदलाव करेगा। America ने माना है कि चीन के व्यवहार और बढ़ती सैन्य ताकत को वह लंबे समय तक चुनौती देने में सक्षम नहीं होगा। इसके लिए जरूरी है कि दक्षिण चीन सागर में अमेरिकी नौसेना भी अपनी रणनीति में बदलाव करे और अपनी क्षमता बढ़ाए। दक्षिण चीन सागर के नब्बे फीसद हिस्से पर चीन अपना दावा जताता है। चीन के इस दावे को उसके पड़ोसी वियतनाम, फिलीपींस, ब्रुनेई और मालदीव नहीं मानते और चुनौती देते हैं। दो हज़ार सोलह में संयुक्त राष्ट्र के एक ट्रिब्यूनल ने भी चीन के इस दावे को खारिज कर दिया था, लेकिन चीन उसके फैसले को नहीं मानता। आपको बता दें कि बीते दिनों अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस से विदा होने से पहले चीन को एक और बड़ा झटका दिया था। उन्होंने अलीपे, वीचैट पे समेत कुछ अन्य चीनी ऐप्स पर भी प्रतिबंध लगा दिया था। America ने बैन की वजह बताते हुए कहा था कि ये ऐप्स यूजर्स की जानकारी चीन की कम्युनिस्ट सरकार को सौंप सकते हैं। आपको बता दें कि राष्ट्रपति चुनाव में हार के बाद से अब तक डोनाल्ड ट्रंप चीन के खिलाफ कई ऐसे कदम उठा चुके हैं और इस बीच दक्षिण चीन सागर में America का ये कदम चीन के लिए बड़ी परेशानियां खड़ी करते नजर आ रहा है।
South China सी में चीन की हेकड़ी निकालने के लिए पहले ही America ने अपने नौसेना को तैनात कर रखा है, लेकिन अब चीन से मुकाबले के लिए America ने चीन के पड़ोसी देशों के साथ गठबंधन बनाने के साथ साथ अपनी नौसैनिक ताकत बढ़ा रही है। इससे चीन की मुसीबत बढ़ने वाली है। फिलहाल के लिए बस इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।